हेलो दोस्तों, shubhlogy में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं शुभम आपके लिए लेकर आया हूँ टेक्नोलॉजी का एक नया एपिसोड, जिसमें मैं बताऊंगा आपके कुछ काम की टेक अपडेट्स। तो बने रहिए मेरे साथ। तो आज की जो पहली टेक अपडेट आ रही है वो जियो से ले आ रही है। जियो बहुत ही जल्दी india में फाइव जी सर्विसेज हो सकता है लॉन्च कर दे। दोस्तों जियो Airspain कंपनी के साथ काम कर रहा है और बहुत ही जल्दी हो सकता है, यानी दो हज़ार अठारह या उन्नीस तक Jio five G services अपनी लेकर आ सकता है। दोस्तों क्योंकि हमारे india में डेटा की मांग बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, इसलिए जियो सोच रहा है कि वो फोर जी स्पेक्ट्रम से स्विच कर ले फाइव जी स्पेक्ट्रम में। दोस्तों आज की दूसरी टेक अपडेट आ रही है Aqua मोबाइल कंपनी से। Aqua ने लॉन्च किया है अभी जल्दी में अपना Jazz Smartphone, जिसमें दोस्तों आपको मिलेगी फाइव इंचेस की H D display, one point three gigahertz का क्वाड कोर प्रोसेसर। इसमें रियर में आपको ड्यूल कैमरा सेटअप दिया गया है। पहला जो कैमरा है वो है थर्टीन मेगापिक्सल सेंसर, दूसरा कैमरा है वीजीए सेंसर। फ्रंट में मिलेगा आपको पाँच मेगापिक्सल का कैमरा, जबकि इसमें वन जी बी की रैम और सिक्सटीन जी बी की इंटरनल स्टोरेज भी दी गई है। दोस्तों दोस्तों इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है और इस पूरे फोन को पावर अप करती है इसकी two thousand eight hundred milliampere की बैटरी। दोस्तों ये कंप्लीट पैकेज आपको मिलेगा five thousand nine hundred ninety nine rupees का। दोस्तों आज की अगली टेक अपडेट आ रही है Zembronics की तरफ से। Zembronics ने लॉन्च किया है अपना एक पावर बैंक जिसका नाम है Zeb P G twenty thousand P D. दोस्तों इसमें फास्ट चार्जिंग फीचर दिया गया है और, और ये जो पावर बैंक है वो ट्वेंटी थाउजेंड मिली एम्पायर की बैटरी के साथ आता है। दोस्तों फास्ट चार्जिंग जो फीचर है इससे आपका जो मोबाइल आप इसमें कनेक्ट करोगे वो तो फास्ट चार्ज होगा ही होगा, साथ ही साथ ये पावर बैंक भी क्विक चार्ज होगा। दोस्तों इसमें एक इंफॉर्मेटिव डिस्प्ले भी दिया गया है जिसमें आपको शो करेगा कि बैटरी परसेंटेज क्या है, यानी पावर बैंक में कितनी बैटरी बची हुई है, ये भी आपको शो करेगा इसकी डिस्प्ले में। दोस्तों इसमें दो पोर्ट दिए गए हैं। पहला है टाइप सी पोर्ट। अगर आपके पास type C port supported phone है तो आपको कोई अलग से पोर्ट लेने की जरूरत नहीं है। और दूसरा जो पोर्ट दिया गया है वो है माइक्रो यू एस बी पोर्ट, जो कि नॉर्मली मोबाइल फोन्स में यूज होता है। दोस्तों इस पावर बैंक का प्राइस है four thousand seven hundred ninety nine rupees. दोस्तों अगली टेक अपडेट आ रही है Huawei की तरफ से। Huawei अठारह दिसंबर को हो सकता है एक अपना नया स्मार्टफोन लॉन्च करे जिसका नाम होगा Enjoy seven S. दोस्तों Huawei ने एक प्रमोशनल पोस्टर जो है शेयर किया है चाइना की माइक्रो ब्लॉगिंग साइट वाइबो पर। दोस्तों इस फोन स्मार्टफोन का जो प्राइस है वो हो सकता है nine thousand seven hundred twenty two rupees. दोस्तों अगली टेक अपडेट आ रही है iPhone x के फैन के लिए। अगर आप iPhone x के बहुत बड़े फैन हो, आप लेना चाहते हो लेकिन नहीं ले पा रहे हो इसको बजट के लेके, क्योंकि इसकी स्टार्टिंग होती है एट्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ से, तो आपके लिए एक खुशखबरी। दोस्तों चाइना की एक कंपनी जिसका नाम है Leagoo, Leagoo जो है वो फेमस है दूसरी बड़ी कंपनियों के फ्लैगशिप फोन्स के क्लोन बनाने के लिए। उसने iPhone x का भी एक क्लोन स्मार्टफोन बनाया है जिसका नाम उसने रखा है सेवन नाइन।
सॉरी दोस्तों एस नाइन रखा है नाम। इसका प्राइस जो है वो बहुत ही कम है, अगर कंपेयर करूं मैं iPhone x से, इसका प्राइस है nineteen thousand three hundred forty five rupees. वैसे मेरी रिकमेंडेशन नहीं है कि आप चाइनीज ब्रांड Leagoo का कोई सेट खरीदो। दोस्तों अगली टेक अपडेट आ रही है Aadhaar से रिलेटेड। अगर आपने Aadhaar अभी तक लिंक नहीं किया है अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर बैंक अकाउंट से, तो सुप्रीम कोर्ट ने कल इसकी जो डेट है वो बढ़ा दी है। अब लास्ट डेट इसकी थर्टी फर्स्ट मार्च है। दोस्तों अभी तक आपने लिंक नहीं किया है तो प्लीज़ अपना Aadhaar कार्ड जल्दी से, अगर आपने Aadhaar कार्ड नहीं बनवाया तो उसके लिए एप्लीकेशन दे दीजिए। तीन महीने का दोस्तों वक्त है, तो आराम से आप लिंक कर सकते हो। दोस्तों आज की टेक अपडेट्स में इतना ही। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक करिए इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से इस चैनल को, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। स्टे कनेक्टेड। जय हिंद, वंदे मातरम।